हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? चलिए शुरू करते हैं ई क्लासेस। स्टूडेंट्स, आज NCERT क्लास 7th और Chapter नंबर 11, टॉपिक है मेरा transportation in animals and plants. Students, हम इस चैप्टर को थोड़ा सा पढ़े थे ऑलरेडी ऑनलाइन क्लास में, फिर भी आज थोड़ा सा इसको रिव्यू करते हैं, फिर आगे कंटिन्यू करते हैं। ये जो ट्रांसपोर्टेशन इन एनिमल्स है एंड प्लांट, इनकी बॉडी में फ्लूइड मटेरियल, फूड मटेरियल और फ्लूइड मटेरियल यानी लिक्विड सब्सटेंस और फूड मटेरियल यानी भोजन, इनकी बॉडी में कैसे सर्कुलेट होता है, सेल्स के पास कैसे पहुँचता है, ये सारी चीजें हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। साथ में ये भी पढ़ेंगे हमारा हार्ट हार्ट कैसे काम करता है और हमारी किडनी कैसे काम करती है, क्योंकि हार्ट का काम है पंपिंग करना और किडनी का काम है ब्लड को फिल्ट्रेट करना, जिसमें से यूरिन वगैरह अलग किए जाते हैं। सो सर्कुलेटरी सिस्टम जो कि ह्यूमन बॉडी अगर हम देखें, प्लांट की भी पढ़ेंगे, तो सबसे पहले अगर ह्यूमन बॉडी देखें तो ह्यूमन बॉडी में सर्कुलेटरी सिस्टम हम पढ़ेंगे, जिसमें लिक्विड के रूप में ब्लड ट्रांसपोर्ट होता है और उसको पंप करने का काम हार्ट करता है, जो कि ये डायग्राम में आपको दिख रहा है। ये ब्लड को पंप करेगा आर्टरी के थ्रू और रिटर्न में जो ब्लड आएगा वो ब्लैक कलर में आपको दिख रहा होगा, वो वेन्स कहा जाता है। यानी कि आर्टरी के थ्रू ब्लड पूरी बॉडी में पंप किया जाता है और वेन्स के थ्रू पूरी बॉडी से रिटर्न होकर के ब्लड हार्ट में वापस आता है और हार्ट जो है वो पंपिंग ऑर्गन है। ठीक है, ब्लड क्या है? Blood is the fluid which flow in blood vessels. Blood vessels आपकी आर्टरी और वेन्स हैं, जैसा कि मैंने बता चुके हैं आपके। अब आगे, it transport substance like digested food from the small intestine to the other part of the body. ये जो ब्लड है ये क्या करता है? ब्लड के साथ फूड मटेरियल वगैरह जो कि डाइजेस्टेड होते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन से लेकर के पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट करता है। It carries oxygen from the lungs to the cell of the oxygen. साथ में ये ऑक्सीजन को भी लंग्स से लेकर के बॉडी में पहुंचाता है। It also transport wastage waste for removal from the body. अपनी बॉडी से वेस्टेज सब्सटेंसेस जो है जैसे कि यूरिया, यूरिक एसिड वगैरह, उसको भी बॉडी से आउट करता है, रिमूवल करता है। यानी ब्लड का काम फूड मटेरियल को पूरी बॉडी में सप्लाई करना, कार्बन डाइऑक्साइड को बॉडी से हटाना, साथ में ऑक्सीजन को बॉडी में पहुंचाना और कुछ अनदर रिमूवल सब्सटेंसेस या वेस्ट सब्सटेंसेस जैसे कि यूरिया वगैरह को शरीर से आउट करने की प्रोसेस में हेल्प करता है।
How does the blood carry various substances? मतलब ब्लड वेरियस सब्सटेंसेस जो हैं इनको कैसे कैरी करता है? Blood is composed of fluid called plasma in which different type of cell are suspended. So students, जो ब्लड होता है वो प्लाज्मा और सेल्स से मिलके बना होता है। सेल्स कई होते हैं, आगे हम बताएँगे, और प्लाज्मा लिक्विड सब्सटेंस है, उसी में सारी चीजें मिक्स होती हैं, सस्पेंडेड होती हैं और वही पूरे बॉडी में सर्कुलेट करता है। जो सेल्स होता है वो आरबीसी है, रेड ब्लड सेल्स, जिसके अंदर हीमोग्लोबिन पाया जाता है और हीमोग्लोबिन का मेन फंक्शन जो है ऑक्सीजन को बाइंड करना होता है, बाइंड विथ ऑक्सीजन, और पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट करता है। साथ में कार्बन डाइऑक्साइड को बॉडी से लेकर के फिर से हार्ट के पास पहुंचाता है, जहाँ हार्ट लंग्स को भेजता है और कार्बन डाइऑक्साइड को आउट कर दिया जाता है, गैसेज एक्सचेंज होती है। ओके, इसके अलावा डब्ल्यूबीसी एक दूसरा ब्लड सेल्स होता है जो फाइट करता है अगेंस्ट जर्म्स, जर्म्स के अगेंस्ट फाइट करता है, यानी बॉडी का हम ये कह सकते हैं कि ह्यूमन बॉडी या किसी भी एनिमल बॉडी का जो डब्ल्यूबीसी है, जिसमें भी डब्ल्यूबीसी होता है, तो वो आ, आ, एक आर्मी का काम करता है, अपने शरीर के प्रोटेक्ट करता है। साथ में तीसरे नंबर का एक अनदर टाइप का सेल्स पाया जाता है जिसको हम बोलते हैं प्लेटलेट्स, और ये हमारी बॉडी में रह करके ब्लड के साथ मिलकर के ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है। देखिए, clot is form because the presence of another type of cell in the blood. तो ब्लड में अनदर टाइप का जो सेल पाया जाता है तीसरे नंबर का, वो है प्लेटलेट्स। और ब्लड जैसे ही शरीर में कहीं भी कोई चोट वोट लग जाती है तो ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है। स्टूडेंट्स, ब्लड वेसल्स भी है जो कि वेसल्स के अंदर ही ब्लड का सर्कुलेशन होता है, और वो ब्लड जो वेसल्स हैं उनमें दो तरह की मेनली वेसल्स पाई जाती है, आर्टरीज एंड वेन्स। ध्यान से समझिएगा, दो ही तरह की होती हैं और आगे चल के बहुत फाइन स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाती है, उनको हम कैपिलरीज बोलते हैं। लेकिन एक्चुअली वो आर्टरी का फाइंस और फाइन होकर के कन्वर्ट हो जाती है वेंस में, तो वो एक्चुअली दोनों के बीच का पार्ट है। ठीक है, तो अगर हम उसको जोड़े तो तीन टाइप की हमारी वेसल्स होती हैं। तो आर्टरीज क्या करती है? Arteries carry oxygen rich blood from the heart to all part of the body. Arteries का काम है ऑक्सीजन को लेकर के ब्लड के साथ पूरी बॉडी में सप्लाई करना। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आर्टरीज का काम ऑक्सीजन को पूरी बॉडी में सप्लाई करना होता है। इसी के साथ अगर वेन्स की हम बात करें तो veins are the vessels which carry carbon dioxide rich blood from the all part of the body back to the heart. So students, veins का काम है बॉडी से कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर के अब वेन्स एक्चुअली एक रास्ता है, एक पाथवे है, लेना ब्लड को ही है, तो ब्लड वेन्स के थ्रू कार्बन डाइऑक्साइड को बॉडी से लेकर के हार्ट तक पहुंचाता है। ठीक है, तो ये काम होता है आर्टरी और वेन्स का। इसके अलावा तीसरे नंबर का जो स्मॉलेस्ट पार्ट होता है, बहुत फाइन छोटा पार्ट होता है, उसको बोलते हैं कैपिलरी, जो कि सेल्स के पास छोटे-छोटे टिश्यूओं के अंदर घुसा हुआ होता है, उसको हम कैपिलरी बोलते हैं। बहुत ही पतला स्ट्रक्चर होता है। देखो, अगर हम एक स्कीमेटिक डायग्राम देखें सर्कुलेशन का, ह्यूमन सर्कुलेशन, सर्कुलेटरी सिस्टम में, तो ये हार्ट है और ऊपर दो लंग्स दिखाए गए हैं और नीचे बॉडी का पार्ट दिखाया गया है। देखिए, हार्ट से ब्लड सर्कुलेट होता है आर्टरी के थ्रू पूरी बॉडी में जाता है, जहां पे यहां आते ही बहुत छोटे-छोटे फाइन स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाते हैं, जिसको हम कैपिलरी बोलते हैं। और वही कैपिलरी पूरी बॉडी में देने के बाद, ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करने के बाद, वहां से कार्बन डाइऑक्साइड को ले लेता है और कन्वर्ट हो जाता है वेन्स में, जो कि वेन्स के थ्रू आगे आकर के हार्ट में पहुंचा दिया जाता है। हार्ट को हम आगे बताएंगे कितने चैम्बर में पाया जाता है, पार्टेड उसके बताएंगे। तो हार्ट में आते ही हार्ट से पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू लंग्स में भेजा जाता है वही डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, यानी कार्बन डाइऑक्साइड युक्त ब्लड, जो कि लंग्स में पहुंचाया जाता है, दोनों लंग्स में एक साथ पहुंचाया जाता है। और लंग्स में गैसेज एक्सचेंज होता है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड को बॉडी से बाहर किया जाता है और ऑक्सीजन को ले लिया जाता है। साथ में लंग्स फिर ऑक्सीजन ले करके तुरंत हार्ट में कन्वर्ट भेज देता है और हार्ट से फिर से आर्टरी के थ्रू पूरी बॉडी में सप्लाई कर दिया जाता है या फिर ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है। सो इस तरह से हम ये कहें कि डबल सर्कुलेटरी सिस्टम ह्यूमन में पाया जाता है और ये सिस्टम सारा चीज हार्ट, ब्लड और ब्लड कैपिलरीज तीनों मिलकर के करती हैं। तो हमने आपको ब्लड वेसल्स, जिसके अंतर्गत ब्लड कैपिलरीज और आर्टरी वेन्स के बारे में बताया, ब्लड के बारे में भी बताया जिसमें प्लाज्मा होता है और साथ में कुछ सेल्स जैसे आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स होती हैं। साथ में आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन जो कि एक रेड कलर का पिगमेंट है और ऑक्सीजन को बाइंड करता है, इसी के वजह से ब्लड का हमारा कलर रेड होता है। ओके, अब हम तीसरे नंबर और chief organ, circulatory, chief circulatory organ पे चलते हैं, जिसका नाम है हार्ट। चलिए हार्ट का डायग्राम भी हम देखेंगे, थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। The heart is an organ which Beats continuously to act as pump for the transport of blood which carries other substances with it. Heart जो है एक ऐसा आर्गन है जो लगातार कंटिन्यूअसली पंपिंग करता रहता है और ब्लड को ट्रांसपोर्ट करता है। साथ में ब्लड के और भी अनदर सब्सटेंसेस मिले हुए होते हैं, उनको भी पंप करता है। Imagine a pump working for year without stopping. आप एक इमेजिन कर सकते हो कि गाड़ी, मोटर या जो भी चीजें मशीन वगैरह होती हैं वो सब पंप ही करती हैं, तो उनमें किस तरह से पंपिंग बिना रुके होता रहता है। कभी न कभी उनको रुकना होता है जो कि आर्टिफिशियल होती हैं, क्योंकि उनके लिए भी फ्यूल वगैरह चाहिए। हालाँकि हमारे बॉडी के लिए, के लिए भी फ्यूल चाहिए, लेकिन ये इस तरह का कार्डियक मसल के थ्रू बन, के साथ मिल करके बनाया गया ये हार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्गन है अपनी बॉडी का। The heart is located in the chest cavity with its lower tip slightly tilt toward the left. ध्यान से समझिएगा स्टूडेंट, हम नॉर्मली लोगों के द्वारा सुनते हैं और लोग बोलते भी हैं कि हार्ट लेफ्ट साइड पाया जाता है, लेकिन ये पूरा सच नहीं है स्टूडेंट्स। सच क्या है? सच जो है वो आप ध्यान से सुनिएगा। यहां लिखा है, एनसीईआरटी की बुक है, heart located in the chest. Heart कहां लोकेटेड होता है? चेस्ट कैविटी में। चेस्ट माने ठीक बीचों बीच, लेकिन ध्यान से सुनिएगा, पूरा सुनिएगा, with its lower tip slightly tilt toward the left. इसका जो नीचे का पार्ट होता है, लोअर टिप वाला पार्ट होता है, वो हल्का सा स्लाइटली मीन्स हल्का टुवर्ड the left, left के साइड होता है। इसका मतलब ये नहीं कि हार्ट पूरी तरह से लेफ्ट में होता है। हार्ट लेफ्ट और राइट बीच में होता है। मैक्सिमम पार्ट, हार्ट का मैक्सिमम पार्ट, बल्कि लोअर टिप कहें तो वो लेफ्ट साइड होता है, लेकिन हम पूरी तरह ये नहीं कह सकते कि हार्ट लेफ्ट होता है। ठीक है। Hold your fingers inward on your palm that make your fist. Your heart is रफली the size of your fist. कुछ इस तरह से मुट्ठी आप अगर बांधें तो आपका जो हार्ट होता है लगभग उसी के जैसा होता है। ये हार्ट का डायग्राम है, ध्यान से देखिएगा। मैंने जो लेफ्ट साइड की बात किया, अब ये बीचों बीच अगर हार्ट होगा अपनी बॉडी में तो ये वाला जो पार्ट है ये मैं ज्यादा से ज्यादा ये वाला पार्ट एक्चुअली ये राइट साइड है। तो जब हार्ट की हम पूरी पावर, पूरी साइज की बात करें तो लगभग 60 परसेंट, सिक्सटी फाइव परसेंट वो लेफ्ट साइड हो जाता है, क्योंकि ये नीचे का ये जो टिप है ये वाला पार्ट राइट साइड हो जाता है और लेफ्ट साइड हो जाता है। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि 35 to 40 percent heart left side, right side होता है और 60 टू 65 परसेंट लेफ्ट साइड होता है। ठीक है, तो मैक्सिमम पार्ट लेफ्ट साइड होता है, ना कि पूरी तरह से लेफ्ट होता है। What will happen if the blood rich in oxygen and the blood rich in carbon dioxide mix with each other? क्या होगा जब ऐसा ब्लड जो कि कार्बन डाइऑक्साइड वाला और ऑक्सीजन वाला दोनों एक साथ मिल जाए। To avoid this from happening, the heart has four chamber. The two two upper chamber are called the atria, atria and the two lower chamber are called ventricle. So ये इनका क्वेश्चन है, मतलब ऐसे ही थिंक कर रहे हैं, ये बुक में बताया जा रहा है कि क्या होगा अगर हार्ट जो बॉडी से रिटर्न आ रहा है ब्लड जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड है और जो लंग से आकर के ब्लड लंग से आकर के हार्ट में आता है, हार्ट से पूरी बॉडी में जाता है ऑक्सीजन रिच वाला ब्लड, दोनों मिल जाए तो क्या होगा? ऐसा नहीं होता। एक्चुअली हार्ट में फोर चैम्बर होते हैं, हम वहाँ रीड न करके यहाँ डायरेक्ट आपको समझा दे रहे हैं कि हार्ट में फोर चैम्बर होते हैं। देखिए ध्यान से अगर आप समझेंगे तो वन ऊपर है, इधर भी वन ऊपर है, नीचे भी वन है, इधर भी नीचे एक है। तो अगर हम टोटली कहें तो टोटल चार चैम्बर होते हैं। ध्यान दीजिएगा, ऊपर के दोनों चैम्बर को हम एट्रियम कहते हैं या एट्रिया कहते हैं। तो नॉर्मली एट्रियम अगर, अगर कहें तो राइट एट्रियम और इधर लेफ्ट एट्रियम। सो ऊपर एक लेफ्ट साइड एक राइट साइड, तो right atrium left atrium, okay. फिर नीचे साइड जो होता है उसको वेंट्रिकल बोलते हैं, तो राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल। टोटल चार चैम्बर बॉडी में, हार्ट में होते हैं। तो हार्ट दो ऊपर के जिनको एट्रियम कहेंगे, राइट और लेफ्ट, उसी तरह नीचे के दोनों को वेंट्रिकल कहेंगे जो राइट और लेफ्ट में पाए जाते हैं। अच्छा, और क्या आपको यहाँ पे दिखाई देगा? देखिए ये वाला जो ब्लड वेसल आपको समझ में आ रहा है, ये एक्चुअली आर्टरी है, मोटी है, ठीक है, इसलिए इसको हिंदी में महाधमनी बोल देते हैं। तो आर्टरी जो ये है ये बॉडी में पहुंचाता है, ठीक है, एओर्टा, महाधमनी को एओर्टा बोल देते हैं, ठीक है, और उसी तरह महाशिरा को वेना केवा बोल देते हैं, ये लिखा हुआ है। तो देखिए ये बॉडी से ये वाली रिटर्न आ रही है और ये बॉडी को जा रही है, ठीक है, तो ये बॉडी को जा रही है तो हार्ट ये इस, इस वाले पार्ट को यहाँ ऊपर से आ रहा है, तो ये जाएगी तो इसके साथ क्या लेके जाएगी, ऑक्सीजन, और पूरी बॉडी को सप्लाई करेगी। बॉडी से रिटर्न होकर के ये वाली आ रही है जिसका नाम है वेना केवा। तो ये वेना केवा यानी वेंस रिटर्न होकर के आती है तो कहाँ खुलती है, राइट एट्रियम में। ध्यान दीजिएगा कि सारी की सारे रिटर्न होकर के जो आर्टरीज वेंस आती हैं वो राइट एट्रियम में ओपन होती हैं, और राइट एट्रियम से नीचे आती है राइट वेंट्रिकल में, जहाँ से पंप कर दिया जाता है। ये देखिए लिखा है पल्मोनरी आर्टरी और इधर भी है। तो पल्मोनरी आर्टरी जो है वो पहुँचा देती है लंग्स के पास, और लंग्स में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज हो करके पल्मोनरी वेंस के थ्रू, ये लिखिए लिखा है पल्मोनरी वेंस के थ्रू इस साइड लेफ्ट साइड आ जाती है। यानी लेफ्ट साइड आपका प्योर ब्लड होता है, शुद्ध रक्त होता है, उसी जबकि राइट साइड अशुद्ध यानी इम्प्योर। इसको हम साइंस की भाषा में कहें तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट साइड होता है और लेफ्ट साइड ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, ऑक्सीजन युक्त ब्लड होता है। ठीक है, तो इस तरह से यह हुआ। और फिर यहाँ नीचे लेफ्ट वेंट्रिकल से पूरी बॉडी में पंप किया जाता है। पंप करने वाली जो मोटी आर्टरी होती है उसको हम एओर्टा कहते हैं। ओके, अब आगे, Mixing up blood rich in oxygen with the blood rich in carbon dioxide. To understand the functioning of the circulatory system, start from the right side of the heart in as follow the arrow. These, uh, uh, arrow show the direction of the blood flow from the heart. जैसा कि मैंने आपको बताया वही लिखा है कि अगर डायरेक्शन को समझना है तो हमें राइट साइड से ही स्टार्ट करना पड़ेगा। और राइट साइड से देखो कैसे स्टार्ट हो, यहाँ से नीचे आएगा, ये वाल्व लगा होता है, इसको हम ट्राइक्यूस्पिड वाल्व बोलते हैं। और फिर इधर से चला जाता है पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू लंग्स में, और फिर यहाँ आता है, ये देखो पोर है, यहाँ से आकर के लेफ्ट वेंट्रिकल में आएगा, जहाँ से होकर के एओर्टा के थ्रू पूरी बॉडी में सेंड कर दिया जाता है। और अब हम पढ़ते हैं हार्ट बीट। हार्ट बीट देखिए, जो हार्ट चलता है धक धक करके आवाज भी करता है, हालाँकि जरूरी नहीं कि सब समझ पाए उसको, तो उसी को हम हार्ट बीट कहेंगे। देखिए क्या लिखा हुआ है, the wall of the chamber of the heart are made up of muscles. जो वाल होती है चैम्बर की वो मसल्स की बनी हुई होती हैं। These muscles contract and relax rhythmically. ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगी एक बार और फिर रिलैक्स करेंगी। This rhythmically contraction followed by its relaxation constitute a heart beat. Relaxation और कॉन्ट्रैक्शन, इन्हीं दोनों को हम हार्ट बीट कहते हैं। Remember that heart beats continue every moment of our life. Um, if you place your hand on the left side of the of your chest, uh, you can feel your, uh, heart beat. तो इनका कहना है कि हार्ट बीट कंटिन्यू हमारी पूरी लाइफ, uh, होता रहता है, बीट करता रहता है। आप अपनी लेफ्ट साइड, हल्का सा लेफ्ट साइड चेक कर सकते हैं। The doctor feel your heart heart beat with the help of an instrument called stethoscope. एक ऐसा स्टेथोस्कोप है, इंस्ट्रूमेंट है, ये है भी, जो कि डॉक्टर्स आपके हार्ट बीट को चेक करते हैं। स्टेथोस्कोप ही वो इंस्ट्रूमेंट है। Doctor use the stethoscope stethoscope as a device to amplify the sound of the heart. It consist of chest piece that carry carries a sensitive diagram sensitive diaphragm, two ear uh, piece and uh, tube joining the part. Doctor can get uh, clues about the condition of your uh, heart by listening through a stethoscope. Stethoscope से डॉक्टर्स आपके हार्ट की आवाज सुन करके समझ जाते हैं आखिर आपके हार्ट में प्रॉब्लम क्या है। स्टेथोस्कोप का ये डायग्राम है और इसके दो आई पीस होते हैं और एक चेस्ट में या फिर बैक साइड लगाया जाता है और ट्यूब होता है। ओके स्टूडेंट्स, अब हार्ट वाला सिस्टम मैंने आपको यहाँ पे रीड कर दिया है, बाकी नेक्स्ट क्लास में हम आपको पढ़ाएंगे। थोड़ा सा हम जान लेते हैं हार्ट और सर्कुलेटरी सिस्टम से संबंधित। तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि एक साइंटिस्ट है जो कि इंग्लिश फिजिशियन है, विलियम हार्वे। ये, इनका ये डीओबी है, मतलब 1578 टू 1657 में, जो कि डिस्कवर किए थे सर्कुलेशन ऑफ ब्लड, ब्लड का सर्कुलेशन जिसको हम सर्कुलेटरी सिस्टम कहते हैं। तो उनका ये आ, मतलब ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम का डिस्कवर करने वाले यही हैं। इसके अलावा अगर हम हार्ट के बारे में बात करें तो जो एक बेसिक या एक कॉमन इंसान का हार्ट का वजन होता है, वेट होता है, वो लगभग 300 ग्राम का होता है। सो स्टूडेंट्स, 300 ग्राम का हार्ट होता है इंसान में। अब लेडीज में थोड़ा सा कम हो सकता है और जेंट्स में थोड़ा सा इससे ज्यादा भी हो सकता है। 320 ग्राम तक का देखा गया है और इधर लेडीज में 270 ग्राम तक का देखा गया है, लेकिन ऑन एन एवरेज यही हार्ट का वजन होता है या वेट होता है। इसके अलावा स्टूडेंट्स, हार्ट में चार चैम्बर होते हैं जैसा कि मैंने बता दिया, और right atrium, left atrium, right ventricle, left ventricle. साथ में स्टेथोस्कोप के बारे में बताया जो कि डॉक्टर्स हार्ट का आवाज सुनते हैं और समझते हैं आखिर प्रॉब्लम क्या है। इसके अलावा हार्ट दो तरह की आवाज करती है, साउंड करती है, जिसको हम लब और डब बोलते हैं।
इसको बोलते हैं L U double B lub और डब बोलते हैं डी यू डबल बी। इसी आवाज को, ये जो आवाज होती है हार्ट की आवाज होती है, ये भी एक हार्ट की हेल्थ को बताता है। इस आवाज को सुन के हम पता लगा सकते हैं। इसके अलावा इसके अलावा हम अपना पल्स रेट या हार्ट बीट या ब्लड प्रेशर की बात करें तो 72 से 80 बीट पर मिनट होता है। अगर हम एक नॉर्मल इंसान की बात करें तो नॉर्मली हम 72 टाइम पर मिनट बोलते हैं पर मिनट। तो ये होती है हार्ट बीट। और ब्लड प्रेशर, एक और वर्ड आता है ब्लड प्रेशर का। तो जो ब्लड प्रेशर होता है बीपी जिसको शॉर्टकट में बोलते हैं, तो देखिए हाईएस्ट और लोवेस्ट यही दोनों लिखा जाता है। तो हाईएस्ट और लोवेस्ट जो ब्लड प्रेशर होता है इंसानों में, वो नॉर्मली हम आ, 120 और 80 यानी 120 से 80, इसको एम एम एच जी लिखा जाता है, एम एम एच जी, ठीक है, एम एम एच जी। तो एक सौ अस्सी से 120 से 80 यानी ये इस छोटा वाला होता है या लोवेस्ट होता है और ये हाईएस्ट। हालांकि इंसान में जरूरी नहीं कि 120 से 80 इनका ब्लड प्रेशर रहे इंसान का, तो इससे थोड़ा सा ज्यादा यानी 10 पॉइंट ज्यादा 130 तक हो सकता है और इधर इससे थोड़ा सा कम 75 या 70 तक हो सकता है, या फिर आ, मतलब 10 पॉइंट ऊपर नीचे हो सकता है। लेकिन जो बेसिक है वो 120 टू 80, ठीक है। तो 120 यानी 120 M M H G highest होता है और लोवेस्ट होता है 80 एम एम एच जी। ये कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन थे हार्ट के बारे में, और हार्ट का आपको डायग्राम बनाना है, हार्ट के बारे में और अच्छे से रीड करना है। थैंक you again. हम नेक्स्ट जो क्लास करेंगे वो हम क्लास करेंगे किडनी के बारे में। Thanks for watching.